आज था सारा व्यूअर्स के लिए सिर्फ और सिर्फ सारा था के लिए तूफान आवे धरती फाटे क्यों नहीं हुआ हिंदी में वीडियो बन लो, जबरदस्त बने लो। चलो आओ। तो सबसे पहले अपन बनाएंगे शुगर सिरप। शुगर सिरप बनाने के लिए हम यहाँ पे अराउंड फाइव टेबल स्पून हमें शुगर ऐड करनी है, ज़्यादा ऐड ना करें, फाइव टेबल स्पून इनफ है। इसके अंदर थोड़ा वाटर, ज़्यादा वाटर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे अपने को। तो जैसे ही अपनी शुगर सिरप तैयार हो जाएगी उसके बाद में अपन ये नहीं देखना है कि एक तार की है या दो तार की, अपने को कुछ नहीं देखना, सिर्फ सिंपली एक शुगर सिरप बनाना है, यानी कि एक मीठा पानी तैयार करना है अपन लोगों को, ठीक है। जैसे ही ये थोड़ा उबलना स्टार्ट हो जाए इसके अंदर अपने को इलायची डालनी है, दो इलायची सिर्फ तो अच्छे से कूट के डालनी है, ठीक है। सिर्फ दो इलायची ही डालनी है, ज़्यादा मत डालना, जिससे कि आपको इसका क्या, ज़्यादा आप डाल दोगे तो ये पूरी की इलायची का जो फ्लेवर है वो पूरी तरीके से आपके जो चाशनी को वो डोमिनेट कर लेगा। बाद में आपकी जो चाशनी में शुगर का है वो रोल थोड़ा बहुत कम हो जाता है। तो आपको क्या करना है, एकदम मिनिमम एकदम बैलेंस चीज़ें डालनी है सब सब, चाहे वो चीनी हो, चाहे वो पानी हो, चाहे वो कार्डमम हो। ओके, देख सकते हैं आप जैसे कि अपनी जो शुगर है, शुगर सिरप है जिसको अपन हिंदी में चाशनी बोलते हैं, वो ऑलमोस्ट तैयार है, ठीक है। जैसे ही अपन तैयार हो जाएगी इसको रिमूव कर देंगे अपन एक बोल के अंदर। उसके बाद में अपन बनाएंगे रबड़ी। तो देख लीजिए अब अपन क्या कर देंगे, यहाँ से इसको कर दें बंद। कोई एक तार नहीं, कोई दो तार नहीं, सिर्फ और सिर्फ पानी और चाश चीनी का इसमें क्या है मिलन और कुछ भी नहीं है। अब तो जैसे कि आप देख रहे हैं मैं यहाँ पे एक बोल ले लिया हूँ, ठीक है। ये इस बोल को इसके अंदर रिमूव कर देना है अपने को, ठीक है, ज़्यादा अपने को नहीं चाहिए। तो इसके अंदर डालना है अपने को half litre full fat milk. भैंसाड़ो डाल दे तो मजो आ जाए लो, नहीं गाय भी चल लो। देखो मोटी मोटी बात है, भैंसाड़ो डालो, मैं थाना ये चीज़ बताऊंगा क्योंकि भैंसाड़ा में कहीं जो दूध वजह वे में भारीपन वजह और वे में कहीं पकार और भी जल्दी से रबड़ी में बना सका जाता। तो आपना ने बफेलो मिल्क ही लेना चाहिए, यानी कि भैंसा को मिल्क ही लेना चाहिए। ट्राई कर जो बफेलो मिल्क मिल जाए ठीक है, नहीं साहब आपने रेगुलर मिल्क चाहे काऊ को है चाहे डेयरी मिल्क है, कोई भी आप यूज़ में ले सका था। अब इन्हें पकाना हो जाए ढंग से जब तक कि वो रबड़ी में कन्वर्ट ना हो जाए। अब चाहे आराम से देख लो, फ्लेम कर लो फुल चाहे, लेकिन ध्यान रख जो चलाता रही जो बिन, ठीक है कोनी। जी देखो मैं इन्हें कर लियो फुल और इन्हें आराम से चला तो रूला जिसको कहीं वो नीचा ने ना लगे। तो धीरे धीरे अपना जो दूध है वो हो चुका है थिक।
ठीक है, तो थोड़ा बहुत टाइम और लगेगा। तो अब सबसे पहले हम इसके अंदर अराउंड डेढ़ टेबल स्पून इसके अंदर हम क्या डाल देंगे, शुगर की ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि अपनी जो रबड़ी है वो थिक हो चुकी है। अब ये राइट टाइम है, यहाँ पे अपने को इसके अंदर चीनी ऐड कर देनी है। थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ा दो। उसके साथ साथ मैं आपको कुछ इसके बारे में इतिहास, इसका हिस्ट्री बता देता हूँ, मोटी मोटी क्या हिस्ट्री रह रही हुई है। डबल का टुकड़ा इसको बोलते हैं, शाही shahi tukda भी बोलते हैं, DOUBLE ka meetha भी बोलते हैं, और स्टेट डेजर्ट भी है जो कि हैदराबाद की है ये। जैसे अपने घेवर है वैसे ही वहाँ पे DOUBLE ka meetha बहुत ज़्यादा फेमस है, जिसको अपन शाही टुकड़े के नाम से इस वीडियो में समझ रहे हैं। ठीक है, ये आज की फेमस नहीं, बहुत पुरानी है। जैसे अपने महाराणा प्रताप के टाइम से घेवर बहुत फेमस थे, तो ऐसे ही सिमिलरली वहाँ पे भी पोर्चुगीज़ जब आए थे तब से DOUBLE ka meetha बहुत ज़्यादा फेमस है, क्योंकि पोर्चुगीज़ ही ब्रेड लेके आए थे कहाँ पे, हैदराबाद में। उसके बाद में धीरे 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 अपनी जो DOUBLE ka meetha है वो बहुत ज़्यादा फेमस हो गई। अब देखो वीडियो के अंदर, अब देखो आप अपनी जो रबड़ी है वो हो चुकी है एकदम तैयार। अपनी जो रबड़ी है वह हो चुकी है तैयार। अपनी जो रबड़ी है वो हो चुकी है एकदम तैयार। अब क्या करेंगे, इस रबड़ी को सबसे पहले तो गैस बंद कर लेंगे और इस रबड़ी को इस बाउल के अंदर निकाल लेंगे। तो अपनी जो रबड़ी है वो एकदम हो चुकी है तैयार, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो अब आपना ने क्या करना है, जो ब्रेड होती है ना ब्रेड, उसका साइड वाला जो पोर्शन है उसको तो हटा देना है और जो वाइट वाला पोर्शन बचता है उसको ट्रायंगल शेप के अंदर काट लेना है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। इस ये शेप एकदम परफेक्ट शेप बोलते हैं इसको shahi tukda के लिए। ठीक है, अब अपने को क्या करना है, इन सभी को फ्राई करना है। फ्राई it means कि अपने को इनको टोस्ट करना है। आप इसको बेक भी कर सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे टोस्ट होता है उसके ऊपर भी आप लगा के खा सकते हो, परफेक्ट shahi tukda का वो का वो टेस्ट आएगा। ठीक है, तो अब अपन क्या करेंगे, ऑयल डालेंगे, गर्म करेंगे ऑयल को और उनको टोस्ट करेंगे या फ्राई करेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। अब अपन ने क्या करना है, इसके अंदर ऑयल डाल देना है। ठीक है, ऑयल को करना है गर्म। ओके, वो नॉर्मल हॉट हो चुका है। इसके अंदर अपने को क्या करना है, ये डालनी है अपनी जो ब्रेड्स हैं ये अपने को इसके अंदर ऐड करनी है। ठीक है, इसे थोड़ा दबा दो जिससे क्या अच्छे से ये टोस्ट हो जाए। दूर से गोल्डन ब्राउन हो गई, तो जो जो गोल्डन ब्राउन हो रही है उसको तो निकाल लेते हैं अपन। ठीक है, एक प्लेट के अंदर रख लेते हैं। देखो यहाँ पे तो जैसा कि आप देख रहे हैं अपनी तीनों चीज़ें एकदम तैयार हो चुकी हैं। अब अपने को सिर्फ और सिर्फ प्लेटिंग करनी है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं रबड़ी, तो इसकी कंसिस्टेंसी जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ओके, ये तो अपनी रबड़ी तैयार है। और अपन ने नेक्स्ट स्टेप में क्या किया था, अपन ने अपने जो ब्रेड्स हैं उसको टोस्ट कर ली थी, ठीक है। ये गोल्डन ब्राउन एकदम परफेक्ट है, ये थोड़ी बहुत ज़्यादा हो गई थी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो अपने ओरिजिनल टेस्ट है वो सब में आएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अपने को परफेक्ट गोल्डन ब्राउन ही करनी है, ठीक है। ये अपनी शुगर सिरप सबसे पहले अपने प्रिपेयर की थी बाई वन। जो ये है ब्रेड्स, टोस्टेड ब्रेड है। अब इसके अंदर इसको डिप करना है, एकदम डिप कर लीजिए। जैसे ये डिपिंग कंप्लीट हो जाती है, बस सिर्फ डिप करना है, ऐसे नहीं कि पूरा का पूरा निकल जाए, ऐसे कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जैसे नीचे से आप देख रहे होंगे, नीचे से आप देखो आराम से इसकी चाशनी, जो रिमेनिंग जो चाशनी है शुगर सिरप है, वो आराम से निकल रहा है नीचे से, ठीक है। तो अपने को ऐसे कुछ करना है, ओके। अब करते हैं इसकी प्लेटिंग। DOUBLE ka meetha है, मतलब इसके ऊपर डबल लेयर की ब्रेड्स जाएंगी, यानी कि सिंगल ब्रेड नहीं जाएंगी इसके अंदर, ठीक है जी। अब इसको अपने को क्या करना है, जो रबड़ी है वो इसके ऊपर लगानी है, ठीक है। करना है, कोई भी ड्राई फ्रूट्स यूज़ में ले सकते हैं आप इस, इसके ऊपर। मैं यहाँ पे आलमंड्स ले रहा हूँ, ठीक है। तो, तो हमारे जो shahi tukda है वो एकदम तैयार है, जैसा कि आप इस वीडियो के अंदर समझ चुके हैं। बहुत आसान रेसिपी है।
सबसे पहले तो आपका सभी व्यूअर्स का धन्यवाद कि आपने वीडियो यहाँ तक देखा मेरा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और बेल आइकन को दबा के रखना है, जिससे कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच सके। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। shahi tukda को एंजॉय कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।